हाँ जी, आपका स्वागत है अपने एक और नए व्लॉग में। तो जी बच्चे आ गए हैं स्कूल से, वासु आ गया था पहले तो वो तो रज़ाई के अंदर घुसा है और आर्यन और खुशी आए हैं आप। तो आर्यन के कपड़े मैंने दे दिए हैं, वो अपने कपड़े बदल रहा है और खुशी ने अपने बदल लिए हैं कपड़े। तो जी इनके आने के बाद मेरा फिर से काम स्टार्ट हो जाता है, यानी कि दो ढाई बजे के बाद फिर से स्टार्ट हो जाता है। मैं आधे एक घंटा ही आराम करती हूँ बीच में। तो मम्मी ने भी बोल दिया है थोड़ी सी गेहूँ साफ़ करने के लिए, क्योंकि गेहूँ तो वैसे पूरे साफ़ हैं, पर जब हम इनको स्टोर करके रखते हैं ना तो इनके अंदर नीम के पत्ते डाल के रखते हैं, माचिस की तिलियाँ, नीम के पत्ते, गोली वोली नहीं डालते हम। तो जी मैं इनके सारे पत्ते निकाल दूँगी। और मम्मी भी बाहर और गेहूँ निकाल, निकालने के लिए गई है। कह रही थी कि जब तक तू इनके पत्ते निकालती, मैं अपने और गेहूँ निकाल के लाती हूँ। जब तक बच्चे अपने हाथ पैर धो लेंगे और फिर मैं उनके लिए रोटी बना दूँगी और फिर वे खा लेंगे गर्म गर्म रोटियाँ। तो जी गेहूँ तो मैंने कर दिए हैं साफ़ और अब मैं बनाऊँगी बच्चों के लिए रोटी। तो ये एक एक ही रोटी खाते हैं, एक या डेढ़ रोटी खाते हैं बस आने के बाद, क्योंकि दो दो मैं सुबह दे देती हूँ, एक एक या डेढ़ आगे खाते हैं। और मैं सब्ज़ी भी गर्म कर रही हूँ, मैंने सुबह बनाई थी मिक्स सब्ज़ी, तो मैंने सब्ज़ी को भी साथ साथ गर्म कर दिया है और इनके लिए रोटी बना रही हूँ मैं। फिर खाना खाने के बाद फिर ये अपना ट्यूशन का काम करेंगे, थोड़ी देर टीवी देखेंगे, मैं वासु का काम कराऊँगी स्कूल का, और फिर थोड़ी देर के लिए फिर मैं भी आराम कर लूँगी उनके साथ बैठ के। और तो जी अब बन गई हैं मेरी रोटियाँ और आर्यन आ गया लेने के लिए। फिर इनको जल्दी भी होती है जाने की, तो थोड़ा बहुत इनको आराम भी कराती हूँ। तो जी फिर इन्होंने रोटी खा के और अपना काम करके थोड़ी देर किया इन्होंने आराम। तो जी फिर शाम के बज गए थे साढ़े चार, आज इनको साढ़े चार बजे जाना था ट्यूशन पे। तो जी मैंने सोचा कि थोड़ी अदरक वाली चाय बना देती हूँ और साथ में एक एक दो दो पकौड़े दे दूँगी इनको बना के, ताकि वे शाम को लेट खाना बनेगा तो फिर बोलेंगे नहीं बार बार, क्योंकि इसके पापा लेट आते हैं तो लेट ही खाना बनाती हूँ मैं। तो सिर्फ जी मैंने सिर्फ दो आलू दो प्याज ही काटे हैं, यानी कि दो दो तीन तीन पकौड़े सबको मिल जाएंगे। तो जी ये मेरी चाय बन गई, मैंने कढ़ाई दी चढ़ा तेल की और मैं, मैं अब बैटर तैयार करूँगी। जैसे मैंने बेसन लिया है इसके अंदर मैं नमक डाल दूँगी सबसे पहले, जैसे भी अपना हिसाब होता है जैसा भी हम खाते हैं। और जी फिर मैं डाल देती हूँ इसके अंदर सारे मसाले जो मैं डालूँगी, देखो आपको दिखाती हूँ। सबसे पहले मैंने डाली नमक, फिर मैंने डाल दिया इसके अंदर हींग। हींग तो मैं ऐड करती हूँ हर चीज़ में, फिर भी नहीं इतना वो होता। और फिर डाल रही हूँ मैं इसके अंदर सूखा पिसा हुआ धनिया और अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट। और जी अब मैं डालूँगी कलौंजी और अजवाइन को हाथ से मल के, मसल के। तो जी मैंने इसको अच्छे से मिला दिया है और अब इसका मैं घोल तैयार कर लेती हूँ पानी डाल के। थोड़ा सा पतला ही घोल बनाते हैं पकौड़ों के लिए। तो जी अब मैंने इसके अंदर कर दिया है ऐड हरा धनिया, खूब भर के डालती हूँ सर्दियों में तो मैं हरा धनिया। और साथ साथ आपको दिख ही रहा होगा मैं अपना सामान भी सेट कर रही हूँ। तो जी अब मैंने अपने ले लिया कड़छी और अभी भी घोल अच्छे से फेंटते हैं, जितना भी इसको फेंटेंगे उतने अच्छे पकौड़े बनते हैं। तो जी अब मेरा हो गया है बैटर तैयार। और सबसे पहले मैं आलू वाले डालूँगी, एक एक आलू करके इसके कोट करके इसके अंदर छोड़ रही हूँ। तो जी मैं इनको पहले एक बार हल्के फुल्के फ्राई करती हूँ सारे, मतलब यानी कि आलू के प्याज के पकौड़ों को, फिर बाद में दोबारा से फ्राई करती हूँ, उसे क्रिस्पी बन जाते हैं। तो जैसे कर करके मैं इनको छोड़ रही हूँ। तो जी अब इनको मैं निकाल लेती हूँ, यानी कि एक ही बार करती हूँ हल्के हल्के ताकि बेसन इनके ऊपर रुक जाए। तो जी तो जी एक बार तो मेरे पकौड़े हो गए हैं आलू वाले, जो हल्के हल्के मैंने फ्राई किए हैं फर्स्ट में। और अब मैं बनाऊंगी प्याज के। प्याज को मैंने बिल्कुल गोल काट कर और बीच से बिल्कुल इनके अलग अलग कर लिया, इनको बिल्कुल छल्ले बना लिए इनके मैंने। तो जी अब इनको भी एक एक करके मैं छोड़ देती हूँ और इनको भी एक ही बार फ्राई करूँगी। बच्चे एक बार बोल देते हैं तो मैं बनाने की हिचकिचाहट नहीं करती, तो मैं फटाफट जल्दी करने की कोशिश करती हूँ ताकि जल्दी जल्दी हो जाए, बच्चों को मिल जाए खाने के लिए। यही उम्र है खाने की। तो जी मेरे प्याज के और आलू के पकौड़े तो हो गए हैं। अब मैंने एक कटोरी मैंने पालक काट के धो के रखी थी, तो वो भी डाल दी मैं लास्ट में, ताकि सारा बैटर लग जाएगा, बचेगा नहीं। तो जी ये भी मैंने निकाल दिए हैं। और इनके निकालने के बाद मैं फिर बच्चों को जाने की है जल्दी, तो जी मैं फिर से आलू और प्याज वाले ही छोड़ दूँगी इसके अंदर। ये पालक वाले मैं बनाऊँगी लास्ट में, ताकि ये दो दो तीन दिन खा के चले जाएंगे अपना। तो इनको मैं दोबारा से यानी कि फ्राई कर रही हूँ। इनको थोड़ा सा हाथ से दबा के भी, यानी कि किसी चीज़ से प्रेस करके भी डाल देते हैं, जैसे पकौड़े को रख के बाहर स्लैब पे और, और उसको किसी चीज़ से प्रेस करके डाल देते तो ये और भी क्रिस्पी बनते हैं। लेकिन मेरे को तो जल्दी, तो मैंने इसे डायरेक्ट डाल के इनको फ्राई कर दिया है। तो जी मेरे बन गए हैं पकौड़े और अब मैं इनको निकाल दूँगी अखबार के ऊपर, ताकि एक्स्ट्रा ऑयल जो रह जाएगा।
तो मैंने अपने जो ये है पालक वाले बैटर में थोड़ा सा बेसन और ऐड किया। इसमें थोड़ा सा थोड़ा सा थिक थिक सा ही बैटर में कोट होके पालक के पकौड़े अच्छे बनते हैं। पतले वाले बैटर में पकौड़े नहीं बनते अच्छे पालक वाले, ताकि थोड़ा सा थिक थिक आटा होता है ना, बैटर होता है तो उससे पकौड़े अच्छे बनते हैं पालक के। तो जी अब मेरे आलू के और प्याज के पकौड़े हो गए हैं रेडी। अब मैं करूँगी अपने पालक के पकौड़ों की तैयारी छोड़ने की। तो सबसे पहले मैं बच्चों को थोड़ी सी चाय दे देती हूँ छान के और थोड़े पकौड़े दे देती हूँ, वो खा के अपना चले जाएँगे। और फिर मैं अपने बनाऊँगी पालक के पकौड़े। तो जी ये था मेरा आज का व्लॉग। प्लीज़ बताना कैसा बनाया है और मेरे चैनल पे आते हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब किए बगैर मत जाया करो, ये आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी। मैं कुछ ना कुछ नया करने की कोशिश करती हूँ। मेरे चैनल पे खाने में भी कुछ यूनिक मिलेगा और मेरे व्लॉग में भी कुछ ना कुछ नया मिलेगा, क्योंकि मेरी खास खास यही मैं सोचती रहती हूँ कि मैं क्या कुछ नया करूँ, क्या कुछ मुझे करना चाहिए जो आप सबको अच्छा लगे। तो कमेंट कमेंट में भी ज़रूर बता दिया करो कि मुझे किस चीज़ पे व्लॉग बनाना चाहिए, जो मैं अपनी सोच से चल रही हूँ वो ठीक है या नहीं है। तो जी अब मेरे बन गए पकोड़े और अब मम्मी को भी बुलाती हूँ, मम्मी भी ले लेगी, मम्मी चला रखी है चक्की। तो जी अब बच्चे खा के चले जाएंगे ट्यूशन पे और मैं और वासु करेंगे थोड़ी सी देर और आराम, फिर मेरा शाम का काम हो जाएगा स्टार्ट। तो जी अब मैं पालक के पकौड़े भी एक बार फ्राई करके फिर से दोबारा फ्राई करूँगी इनको भी, क्योंकि एक बार फ्राई करने से पकते नहीं, जब दूसरी बार फ्राई करते हैं तो उससे क्रिस्पी बनते हैं। तो जी राम राम सारा ना।